Hello everyone, हमारी TQM की सीरीज़ में यूनिट 4 के पार्ट 2 में हम लोग देखेंगे reliability और MTTF के बारे में। ठीक है, तो ये रहा हमारा सिलेबस। इसमें हम देखेंगे सबसे पहले factor affecting reliability, MTTF, और उसके बाद में इवोल्यूशन ऑफ reliability. तो सबसे पहले समझते हैं कि जो reliability होती है उसको इन्फ्लुएंस करने वाले फैक्टर कौन कौन से होते हैं, उसके बाद हम reliability देखेंगे। तो पहला तो जो हमारा टास्क टेकर की परफॉर्मेंस होती है वो इन्फ्लुएंस करती है, और दूसरा जो हमारे reliability के स्कोर्स आते हैं, मतलब हम टेस्ट करते हैं उनके जो स्कोर्स आते हैं reliability टेस्टिंग के, उन पे हमारी जो reliability होती है इन्फ्लुएंस होती है उनसे। तो जो परफॉर्मेंस टेस्ट टेकर्स होते हैं उनमें पहला होता है सफिशिएंट नंबर ऑफ आइटम, हमारे पास कुछ मात्रा में होने चाहिए, एक दो में कुछ काम नहीं चलता reliability टेस्ट करने के लिए। ठीक है, और restricted freedom of test behaviour, जो टेस्ट का बिहेवियर होता है उसको मतलब फ्रीडम होनी चाहिए लेकिन रिस्ट्रिक्टेड, टोटल नहीं होनी चाहिए। ठीक है, unambiguous item, clear instruction and rubrics, मतलब जो आपको आइटम है वो बेवजह के नहीं होने चाहिए, और जो इंस्ट्रक्शंस आप दे रहे होते हो उनको टेस्टिंग के लिए वो एकदम कैसे होनी चाहिए, क्लियर होने चाहिए। ठीक है, और रूब्रिक्स में होता है हेड मतलब सीट्स। ठीक, और लास्ट में क्या होता है, layout, good copies, familiar format और प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, ये सारी प्रॉपर्टीज होंगी तो ये सारी इन्फ्लुएंस करेंगे हमारी रिलायबिलिटीज़ को, ये सारी चीज़ें अफेक्टेड करेंगे हमारी reliability को। और दूसरा जो स्कोर्स होते हैं उनमें कैसा होता है, objective scoring versus subjective scoring, मतलब ऑब्जेक्टिव थी हमारी कि 100 आनी चाहिए reliability का स्कोर, आ रहा है हमारा 98। ठीक है, और रिस्ट्रिक्टेड फ्रीडम ऑफ रिस्पांस, जो उसका जो हमने फ्रीडम दी है रिस्ट्रिक्टेड करके, उसका जो रिस्पांस आएगा वो भी हमारी reliability पे अफेक्ट करेगा, क्योंकि हम जो एक्सपेक्ट कर रहे होंगे वो तो आएगा नहीं। और डिटेल्ड स्कोरिंग मार्किंग की जो हमारी स्कोरिंग है, मतलब जो भी कोई मेथड अपना रहे हैं उससे जो स्कोरिंग मिलेगी हमें हमारी reliability के, उसकी जो डिटेल होती है वो भी हमारी reliability को इन्फ्लुएंस करती है। अब हम समझते हैं MTTF को। MTTF मतलब मीन टाइम टू फेलियर। एक एग्जाम्पल समझाता हूँ मैं आपको, कि डेफिनेशन तो आप समझ ही लोगे, समझना इंपॉर्टेंट है। कि आपने एक बेरिंग ली, बेरिंग तो समझते होगे जो पहियों में लगी होती है। ठीक है, एक बाल बेरिंग बनाने वाली आपकी कंपनी है और वो वादा करती है आपसे, या मतलब उसी को देख के गारंटी वारंटी देती है कि ये जो आप लेके जाओगे तो ये करीब 1 मिलियन रेवोल्यूशन मतलब करीब 10 लाख बार घूमेगी आपकी, मतलब 10 लाख बार तक घूमने में कोई इसमें दिक्कत नहीं आएगी, कोई डिफेक्ट नहीं आएगा, उसके बाद की हमारी गारंटी नहीं है। और उससे जैसे आपकी मशीन जो है एक दिन में 8 घंटे काम करती है, उसके हिसाब से ये अंदाज़ा लगा लेंगे कि 8 घंटे काम करती है तो एक 10 लाख रेवोल्यूशन घूमने में इसे करीब 3 साल लग जाएंगे, ठीक है। तो अब ये कंपनी डिसाइड करेगी जो भी गारंटी है या वारंटी है, तो वो कर देगी कि 3 साल की गारंटी या वारंटी इस हिसाब से देगी, क्योंकि उसे रिलायबल वो प्रोडक्ट की जो reliability चेक करेंगे तो वो चेक करेंगे कि ये मतलब 10 लाख बार घूम जाता है ये बेरिंग, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। तो आपकी अब जो देखो मशीन है, ठीक है, ये MTBF होता है, इसकी फुल फॉर्म होती है मीन टाइम बिटवीन फेलियर। मतलब आपकी जो यहाँ पे मशीन बिल्कुल नहीं थी, यहाँ पे आपने स्टार्ट करी और यहाँ पे आपकी मशीन मतलब जो भी है फेलियर हो गया, ठीक है। तो उनके बीच का जो एवरेज टाइम आता है वो ये है, ठीक है, ये टाइम का ही ग्राफ है। और ये जो आपकी मशीन है, आपने 10 to the power 6 revolution यहाँ से स्टार्ट है, यहाँ पे एक बेरिंग लगाई है आपने और यहाँ तक उसके 10 लाख रेवोल्यूशन पूरे हो जाएंगे। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि यहाँ जैसे ही 10 लाख होंगे वो बेरिंग तुरंत ही टूट जाएगा, ज़रूरी नहीं है। अगर इससे पहले टूटता है तो मतलब वो कंपनी का फॉल्ट है, उसे गारंटी वारंटी जो भी उसने दी है वो पे करनी पड़ेगी। लेकिन इसके बाद में मतलब जब भी 10 लाख रेवोल्यूशन यहाँ पे कंप्लीट होंगे उसके बाद में वो 1000 रेवोल्यूशन, 2000 रेवोल्यूशन ऐसे कुछ चलेगा, उसके बाद में वो या फेल हो जाएगा या फिर मतलब फेल होने की पॉसिबिलिटी उसकी बहुत ज़्यादा होगी। तो ये जो MTTF होता है, मीन टाइम टू फेलियर, मतलब इस टाइम पे आपकी जो मशीन है वो लगभग लगभग ऑपरेट करती रहती है। और जो MTTR होता है इसकी फुल फॉर्म होती है मीन टाइम टू रिपेयर। अब यहाँ पे जो आपका वो आता है, आपकी जो यहाँ पे बेरिंग का टाइम तो पूरा हो चुका है लेकिन फिर भी चल रही है, तो मतलब ये टाइम आ गया आपका रिपेयरिंग का, तो यहाँ पे आपको रिपेयर कर देनी चाहिए। तो यही है life time of a device MTTF, ये यहाँ से स्टार्ट होती है, ये केवल इतने का इतने का फिर से बनाया गया ग्राफ है। अब समझ लेते हैं MTTF क्या होता है। ऐसे समझ में तो आ ही गया होगा कि mean time to failure is a very basic measure to reliability used for non repairable system. जो सिस्टम होते हैं आपके जो सही से रिपेयर नहीं किए जा सकते, उन्हें बदलना ही पड़ेगा, उनके लिए हम MTTF जो टर्म है डिफाइन करते हैं। मतलब एक मीन टाइम होता है कि इस टाइम के बाद में ये जो आपका डिवाइस है ये लगभग लगभग ख़राब हो जाता है, तो इसी टर्म को डिफाइन करते हैं, उसी को बोलते हैं MTTF। Basically आप समझ में आ गया होगा, बहुत ज़्यादा डिटेल में इसको नहीं पढ़ना है हमें।
ठीक है, ये ग्राफ बना के समझा दोगे बस काम खत्म होता है। चाहे और ये फार्मूला लिख देना क्योंकि MTTF ही केवल हमारे सिलेबस में है, बाकी हमारे सिलेबस में है नहीं। तो MTTF क्या होगा, टोटल आवर ऑफ ऑपरेशन, मतलब जो भी आपकी यूनिट है वो कितने देर तक ऑपरेशन में रही। जैसे भाई 10 मैंने बेरिंग का एग्जांपल दिया था, तो 10⁶ रेवोल्यूशन तो घूमेगा, मतलब 8 घंटे वो डेली घूमता है, तो 3 साल हैं, मतलब 3 × 365 डेज इंटू 8 कर दोगे तो टोटल आवर आ जाएंगे ऑपरेशन बटे टोटल नंबर ऑफ यूनिट, मतलब कितनी यूनिट है उनको डिवाइड करोगे तो आपका आ जाएगा मीन टाइम टू फेलियर। अब हम बात करते हैं reliability की। अब reliability क्या होती है? reliability होती है ability of a product to perform as expected over a time. मतलब कि आपने कोई चीज़ खरीदी, मतलब तो उस पर आपका एक भरोसा रहता है कि ये इतने दिन तक काम कर जाएगी। जैसे मैंने पिछला एग्जांपल दिया था बेरिंग का, कि एक बेरिंग आपने खरीदी है तो आपने मतलब आप कंपनी ने आपको एक गारंटी दी है, तो आपने एक भरोसा बनाया है कि ये 3 साल तक चल जाने वाली है। अगर इससे पहले ये फेल होती है तो आप मतलब ये बेरिंग की कंपनी है जो वो reliability अपनी खो देगी, मतलब उस पर आपका कोई भरोसा नहीं रह जाएगा। तो उसी को बोलते हैं मतलब एबिलिटी ऑफ अ प्रोडक्ट, कि प्रोडक्ट आपका bearing to perform as expected over a time, मतलब आपने जिसकी परफॉर्मेंस है आपने सोचा है कि ये 3 साल तक परफॉर्म करती रहेगी। अगर ये 3 साल तक परफॉर्म करती रही तब आप इस पर रिलाई करेंगे। अगर ये 3 साल से पहले फेल हो जाती है तो आप इस पर रिलाई नहीं करेंगे। तो I think समझ में आ गया होगा कि reliability क्या होती है। तो अब जो reliability को 4 एलिमेंट में बांट दिया गया है, मतलब जो जो उसे अफेक्ट करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। तो पहला होता है प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी सभी लोग समझते होंगे कि मतलब 50 बार हमने मतलब 50 बेरिंग निकाले हैं तो उसमें 49 ठीक निकल रहे हैं या 48 ठीक निकल रहे हैं। तो मतलब एक बैच निकाला था उसमें से 50 सही, 50 के 50 ठीक चले, दूसरा बैच निकाला उसमें 49 ठीक चले, तीसरा बैच निकाला उसमें फिर से 50 ठीक चले, तीसरा बैच निकाला उसमें 48 ठीक चले। तो इस तरह से एक प्रोबेबिलिटी होती है हमारी, उससे अंदाज़ लगा लेते हैं कि इतने सक्सेस हमारे हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा होता है सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस, कि जितने दिन चले उतने दिन तक ठीक ठाक चला, उसमें कोई प्रॉब्लम आई नहीं है, नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो ये सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस होनी चाहिए, तब रिलायबल प्रोडक्ट होगा। तीसरा इंटेंडेड फंक्शन, मतलब कुछ लोग अपनी डिजायरेबल प्रॉपर्टी से आपको बनवाएंगे कि हमारे यहाँ पे इतना लोड उसे कैरी करना है तो हमारी बेरिंग डिज़ाइन करके दे दो, तो जो उसकी रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करना ही पड़े, मतलब करना चाहिए उसे, तब वो प्रोडक्ट रिलायबल कहलाएगा, ठीक है। और चौथा है लाइफ, मतलब अगर उसको आपने कहा है कि 3 साल ये चलेगा तो 3 साल चलना चाहिए, ये मतलब डिपेंड ही कर करेगा reliability पे, ये तो सीधी सी बात है। और चौथा है इन्वायरमेंटल कंडीशन। देखो इन्वायरमेंटल कंडीशन भी हमारा जो प्रोडक्ट है उस पर डिपेंड करती हैं। जैसे इंडोर इन्वायरमेंटल कंडीशन, मतलब फैक्ट्री के अंदर ही कोई ऐसी दिक्कत नहीं आनी चाहिए कि जो आपके बेरिंग है, बेरिंग का एग्जांपल ले रहा हूँ तो बेरिंग के लिए होगा, ठीक है, उसमें कोई क्रैक आ जाए, ठीक है। आउटडोर कंडीशन, उससे बाहर भी कोई ऐसी समस्या नहीं आनी चाहिए। स्टोरेज, जहाँ पे आप स्टोर करके रख रहे हो वहाँ पे ऐसा नहीं कि उसे सीधे ऊपर से उठा के पटक दिया तो उसमें कोई वैसी ही दिक्कत आ जाए, ठीक है। और ट्रांसपोर्टेशन, जब उसे एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहे हो तो उस टाइम पर भी उसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ये बेरिंग है तो इसमें आपको शायद थोड़ा वो लगे, जैसे आप मान लो शीशे के गिलास हैं तो इनमें देखो कितना मतलब अंतर पड़ जाएगा। स्टोरेज अगर सही से नहीं करोगे तो जरा से में टूट जाएंगे। तो इसीलिए ये सारे फैक्टर्स जो होते हैं वो reliability से एसोसिएटेड रहते हैं। अब बात करते हैं reliability evolution मेथड। देखो reliability evolution is an important activity for the ensuring the reliability of the engineering product. जो भी हमारे इंजीनियरिंग प्रोडक्ट हैं उनकी जो reliability है उसको इंश्योर करने के लिए हम क्या करते हैं, उनको इवोल्यूट करते हैं, उनकी जांच करते हैं। और उन जांचों की मतलब जांच करने की कुछ पद्धतियाँ होती हैं, कुछ तकनीकें होती हैं, उन टेक्निक्स को हम देख लेते हैं कौन कौन सी होती हैं, उनके एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे फॉल्ट ट्री एनालिसिस, जिसे FTA बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में। Failure mode and effect analysis FMEA बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में। मार्कोव मेथड, मार्कोव एक साइंटिस्ट का नाम था। नेटवर्क रिडक्शन मेथड, ठीक है, और डीकम्पोजिशन मेथड। ये बहुत फेमस, मतलब यही नॉर्मली चलते हैं जिनसे हम क्या करते हैं, reliability जो होती है उसको चेक करते हैं। और ऐसा नहीं है कि इन सारे मेथड्स में से कोई भी प्रोडक्ट है आपका ए, उसमें इन सारे मेथड में जो अच्छा लगा आपको उठा के यहाँ पे पिक कर लोगे। सभी की अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है, सबके लिए अलग अलग मेथड यूज होता है। जैसे कि कुछ एग्जांपल देता हूँ मैं। Product under consideration the specific need, जो FMEA जो आपका मेथड होता है failure mode and effect analysis, वो हम यूज़ करते हैं एरोस्पेस डिफेंस में, ठीक है। और जो FTA होता है, क्या कहते हैं, फॉल्ट ट्री एनालिसिस, उसको हम यूज़ करते हैं न्यूक्लियर पावर जनरेशन प्रोजेक्ट में, जो बड़े बड़े प्लांट लगे होते हैं न्यूक्लियर पावर के, उनमें हम जो फॉल्ट ट्री एनालिसिस को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सो thanks, I think जो जो समझाया है आपको समझ में आया होगा। अगर इस वीडियो ने आपकी मदद की तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं और ये इसकी जो PDF है उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।